DBT सक्रिय सूची में अपना नाम देखें। अगर इस लिस्ट में आपका नाम इस लिस्ट में नहीं है तो नहीं मिलेगा ladli behna yojana का लाभ। ladli behna yojana में पात्र महिलाओं की सूची जारी की जा चुकी है। ऐसे में अगर आपने अपने ग्राम या सिटी की ladli behna yojana की नई लिस्ट नहीं देखी है तो आज हम आपको ladli behna yojana संबंधी जानकारी देते हुए पात्र महिलाओं की नई सूची कैसे चेक कर सकते हैं इसके बारे में आपको पूरी जानकारी देंगे। अगर आप भी ladli behna yojana की नई पात्र सूची देखना चाहते हैं तो आप इस आर्टिकल को पूरा पढ़े। इस आर्टिकल में आपको हम बताएंगे कि आप किस तरह से अपने गाँव या वार्ड की नई ladli behna yojana की सूची देख सकते हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि ladli behna yojana के माध्यम से महिलाओं को आर्थिक लाभ देने के लिए सरकार ने महिलाओं को लाभ देने के लिए मध्य प्रदेश की लाखों महिलाओं को एक ही योजना में जोड़ने का कार्य कर रही है। ऐसे में अगर आप ladli behna yojana का नाम पहली बार सुन रहे हैं तो आपको बता देना चाहते मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री श्री शिवराज सिंह चौहान द्वारा प्रदेश में महिलाओं के लिए ladli behna yojana की शुरुआत की है। इस योजना के माध्यम से सरकार महिलाओं को आर्थिक बल, साहस, कुशल, स्वाभिमान और बल प्रदान करने के लिए ladli behna yojana की शुरुआत की है। इस योजना ने लाभ लेने के लिए आपको ladli behna yojana का फॉर्म भरना है। आगे बढ़े। जिन महिलाओं ने ladli behna yojana का ऑनलाइन फॉर्म भर दिया है वह अपना नाम पात्र सूची में देख सकते हैं और जिन महिलाओं ने अभी तक ladli behna yojana में ऑनलाइन फॉर्म नहीं भरा है वह ladli behna yojana में अगली तारीख तक का इंतजार करे। जिन महिलाओं ई फॉर्म ladli behna yojana में नहीं भरे गए हैं उन सभी महिलाओं को सूचित करते हैं, यह संदेश देना चाहते हैं कि ladli behna yojana के ऑनलाइन फॉर्म एक बार फिर से भरे जाने हैं। 10 जून के बाद फिर से ladli behna yojana में ऑनलाइन फॉर्म भरने की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। ladli behna yojana पात्र महिलाओं की नई सूची देखें। जैसा कि आप जानते हैं कि ladli behna yojana में 8 मार्च से लेकर 10 अप्रैल तक ऑनलाइन फॉर्म भरने की प्रक्रिया चली थी, जिसमें लाखों महिलाओं ने ladli behna yojana में ऑनलाइन फॉर्म भरे थे और इन 2 महीनों में कुल 1 करोड़ 30 लाख आवेदन ladli behna yojana में प्राप्त हुए हैं। यहाँ अब सरकार के लिए एक बड़ी मुसीबत यह है कि सरकार द्वारा यह घोषणा की थी कि मध्य प्रदेश में कि 1 करोड़ महिलाओं को ladli behna yojana का लाभ दिया जाना है और योजना में कुल 1.3 करोड़ ऑनलाइन फॉर्म प्राप्त हुए हैं। ऐसे में अब सरकार करीब 30 लाख आवेदनों को रिजेक्ट कर सकती है। नई पात्र फॉर्म की सूची नीचे देखें। ladli behna yojana की नई सूची ऐसे देखें। अगर आप ladli behna yojana की नई लिस्ट देखना चाहते हैं तो आपको इस आर्टिकल को पूरा पढ़ना होगा, क्योंकि अब हम आपको बताने वाले हैं कि आप ladli behna yojana की नई सूची कैसे देख सकते हैं और आपको इसके लिए क्या क्या करना होगा। इसके पूरी जानकारी आपको विस्तार से बताने जा रहे हैं कि आप किस तरह से ladli behna yojana की नई लिस्ट कैसे देख सकते हैं। अगर आप ladli behna yojana में पात्र महिलाओं की नई सूची देखना चाहते हैं तो इसके लिए आपको सबसे पहले ladli behna yojana की वेबसाइट पर जाना होगा। इसके बाद आपको एक मेनू बार दिखाई देगा। यहाँ आपको ladli behna yojana की अनंतिम सूची दिखाई देगी। यहाँ आपको उक्त सूची पर क्लिक करना है। इसके बाद आपके सामने अनंतिम सूची देखने हेतु अपना मोबाइल नंबर OTP द्वारा सत्यापित करें का ऑप्शन आएगा। आपको यहाँ क्लिक करना होगा। अब आपके सामने मोबाइल नंबर सत्यापित करें का ऑप्शन दिखेगा। यहाँ आपको अपना मोबाइल नंबर सत्यापित करना होगा। आपके सत्यापित मोबाइल नंबर पर एक OTP आएगा। यहाँ आपको OTP सत्यापित करना होगा। इसके बाद आपको अपना पंजीयन क्रमांक डालना होगा। अब आपको कैप्चा डालना होगा और खोजे बटन पर क्लिक करना है।
अब आपके सामने नई ladli behna yojana की पात्र सूची ओपन हो जाएगी। आप इस सूची में अपना नाम देख सकते हैं। यहाँ आपको ladli behna yojana की नई पात्र सूची कैसे देखें इसके बारे में आपको जानकारी दी गई है और हमने स्टेप टू स्टेप में यह जानकारी दी है कि किस तरह आपको ladli behna yojana में पात्र महिलाओं की सूची देखनी है और इस तरह आप अपने नाम की वर्तमान स्थिति देख सकते हैं।